बात करेंगे मज़े इसको लेमिटेड जो की सोफ़ियर कंपनी है और आज से इसके सीधे दिन स्टार्ट हो जो की है फज़क हो जाता था चोटी कौंटिटी भी नहीं जो की 50 लाग क्या सब्सक्राइट जो मैंने कई दिनों से इसको नोटिस कर रहा ह। इसपे बात करें तो टोटली उसके बड़ीजिट स्टार्ट हो गया है और आज यह 5% अपर संट पर शेर्केट पे लोग हो चुका है इवन किसी को एक सिंगल शेयर नहीं मिलता तो एक बड़ी न्यूज है वो इस वीडियो के थ्रू बताऊंगा प्लस गाइस सब्सक्राइब करना मत बूले चैनल को और जो जो वीडियो आप अपने कलिक को शेयर कर सकते हैं प्लीज शेयर देट शेयर वीडियो ताकि उनकी पी हेल्पोस के आज इसकी मजेशकों की बात करें तो 5% पे लोक हो गया और किसी को एक सिंगल शेयर पे नहीं मिला इवन मोनिंग से ही ये टोटली लोक है इसके बाउनवी खाई की बात करें तो बारे रुपे बीच पैसे इसका बाउनवी लो है अगर आप आपको याद हो तो 109 रुपे 90 पैसे इसने एक बड़ा डिविडेंट दिया था 944 रुपे पर शेयर जिसकी वजह से ये 109 रुपे 90 पैसे से जो की इतना नीचे आ गया था कि ये जो की इसका जो लो था पाउनवी लो यहाँ पर आके टिक गया था ये डिविडेंट जैसे ही एक स्टेट अनाउंस हुई एक स्टेट निकल गई उसके बाद जो निकलते ही इसमें लोवर सर्किट इतना पैंकर वाला लोवर सर्किट लगा था और ये 12 रुपे 20 पैसे पर आके टिक गया था जो गया उसके बाद कॉंटिन्यू अपर सर्किट पे लोग हुआ कापी दिन दोबारा लगना सुरू हो गया अच्छे दिन स्टाट हो गया और एक बड़ी न्यूज अनाउंस हुई है वो बतांगा उससे पहले हम इसका अनलसिस चेक कर लेते हैं इसके अनलसिस को देखे तो चीजें अभी काफी पैटर होती जारी इवन राइजिंग नेट कैश फ्लो है कि कंपनी के ऊपर जो टैप्ट है वो काफी लो है strong cash generating ability from core business improving cash flow in from operation for last two years company able to generate net cash improving net cash flow for last two years annual net profit improving for last two years book value per share improving for last two years company with zero promoter pledge so company with decreasing promoter pledge recent result की बाद करें growth in operating profit with increase in operating margin year on year high dividends with rising dividends yield over last five years so guys इसका जो dividend हो काफी पैटर है इवन जो अभी मैंने बताया था कि 974 रुपीज का dividend इसने दिया था जिसकी वजह से जो कि 1009 रुपे तक गया था ये 1009 रुपे से ये जो कि एक दम से जैसे ही अगरी से लिखाइट निगल गई आपस आगे था जो रुपी आपस आगे अगे से देखन गईता है जो काईज़ वीकनेश की बात करें तो मद घर कम्पनी इस ग्रोवीं कोर्स ये उन यह पर long term projects the promoter holding decreasing decreased by more than two percent quarter on quarter mutual fund decreased their share holding last quarter decline in net profit with the falling profit margin quarter on quarter decline in uh quarterly net profit with falling profit margin year on year declining revenue every quarter for the past two quarters promoter decreasing their share holdings a fall in quarterly revenue and net profit year on year so opportunities is positive break out third resistance highest recovery from 52 weeks low so guys 52 weeks low की बात करें तो 12 रूपे से जो कि अभी एड पर जो 66 रूपे है of course जो की काफी recovery हुई है बट बात करें 1009 की तो guys काफी downfall यहां पर जो की just because of के एक ही रीजन था उसके पीछे जो की इसने बड़ा डिविडेंट दिया था और नॉमले डिविडेंट के बाद डिविडेंट देने के बाद जो एकस्टेट होती है उसके पाद जो की शेयर प्राइस की वैल्यू बिल्कुल डाउं चली जाते जो इसने इतना बड़ा डिविडेंट दिया है वो सबसे बड़ा रिजन था इसका इतना नीचे जाने का इसके अलावा अगर बात करें इसमें कॉंटिनियो जो की मैंने बताया था कॉंटिनियो अपर सर्किट पे लोग हो रहा था बड़ी बड़ी क्वांटिट ब्रेक्टाउन आया था जो की उसके पाद अब इम्मिड़ेटली अपर सर्किट पे लोग हो गया था और 116 रुपे के बाद इसमें लोग सर्किट लगना शुरू हो रहा दुबार से और कॉंटिनियो लोग सर्किट लगता रहा और आज की बात करें तो अपर सर्किट इसम इसके एड प्रेजशन की तो सेंटिमेंट की 67 अभी पाय करने का सबस्क्राइब 24 परशंट नाइन परशंट पोर्ड करने का सबस्क्राइब So guys apart from that अगर पात करें इसमें काफि सारी bulk deal हुई है तो फकर्स इसका revenue काफि revenue decline गया है बात करें December quarter की But से पहले अगर बात करें जो कि September में इसका जो कि almost equal ही था बट अगर इसके पीछे के history के बात करें तो इसमें जो कि December 2019 में अच्छा काशा revenue था बात करें March 2020 में भी और June 2020 में भी इसका revenue काफी बेटर था अगर यहां पर बात करें तो थोड़ा थोड़ा यहां पर आपको जो कि इसका आनिंग पर शेयर में थोड़ा थोड़ा improvement दिख रहा है इसके अगर आप बात करें पुब्लिक होल्डिंग की तो यह चीजे भी देखें ऐसे लगता है कि थोड़ा सा रिस्की है बट एक कोड़िंग अगर बात करें तो चीजे ऐसे लगें कि हमें ट्राइक करना चाहिए फोर्शूर लेना चाहिए अभी एट परजेंट जो कंडिशन है तो इसका जो पब्लिक होल्डिंग हो 71% है अगर बात करें डुमेस्टिक होल्डिंग की तो 6% के आज पास यहां पर है और फॉर्ण इन्वेस्टिक की बात करें यहां पर भी डाउन है पट एक न्यूज है न्यूज के ऊपर चलते है डिरेक्ली तो न्यूज क्या है गाइस औरम वेंचर्स अक्वार लिस्टेड कंपनी मजेश्को प्रोमोटर स्टेक मेक ओपन ओफर सो ओपन ओफर के तुरू मजे परसेंट इन आइट कंसल्टिंग और सोफ्ट्वेर कंपनी मजेश्को थूआ सबसेटरी औरम प्लाइट इट प्राइट प्राइट लेमिटेड इन वाट इस पोसिबिली दा फॉर्स अक्विजिशन ओपनी पाया रियल इस्टेट कुरूप गाइस इसमें जो प्राइस है जो की 77 रुपीज जो की यह जो यह नूज सिर्फ यहां पर ही नहीं है हर जगे यह नूज फ्लैश है मजेश्को शेर प्राइस पूलोग इन अपर सरकेट और इन ओन ओपन ऑफर पाय औरम प्लेट प्लेट इट सो गाइट इस यहां पर काफी बड़ा ओडर जो की यहां पर जो लगा था दिर वस पंडिंग बाय ओडर सोप 26 24,61,641 शेर विद नो सेलर अविलेबल सो गाइस काफी बड़ा यहां पर मैंने आपको बताया वी था काफी बड़ी क्वांटिटी में एट प्रेजंट जो की जो इसकी बायर इसमें बाइं क्वांटिटी अभी आप्रेज ठीज चथा कर लिए इकाइस को फिटी फुलिफट परसेंट इसको व्यश्वां प्रिज्क हो आपको प्लिक वोल्ड शेयर फोलडर सो गाइस पूलिक श्रेयर ओल्रस से इतना पड़ा अमांट यह जो की जो श्रीक जो प्रसेंट जो जो इसका टोली जो स्टेक है वर थेज 26% जो कि एक्वायर रहेगा ओपन मार्केट के तुरू जो कि ऑपर प्राइस होगा स्थैतर रुपे इट मींस कि जो कि एट पचन चुक प्राइस है वो 66 रुपीज है और यह नूज है यह हर जगाँ फ्लैश है इवन जो एक जो लेटर है वो भी यहां पर आपको देखने को म प्राइस होगा प्राइस होगा वो 77 रुपीज का होगा तो आपको यहां पर एक चीज नोटिस करनी है कि 77 रुपीज पर यह एक्वायर करेंगे इस प्राइस को जो कि इस 77 रुपीज पर इतनी बड़ी कॉअटिकी जो कि अगर 77 रुपीज पर एक्वायर करेंगे तो यह तो है मैं कि 5% इसमें प्रॉपिट लेके और इसको निकाल देंगे 10 परशंट नि居के 100% profit लेके ही निकाले ये जो अभी ये quantity जो इन्होंने अभी acquire किये तो guys इसका अभी target almost जो कि अभी जो अभी at present जो price है उसका almost double लगा के चल सकते है क्योंकि अभी तो इसका जो अभी acquisition हुआ है इतनी quantity का उस price तक भी अभी ये price नहीं पहुचा है जो कि अभी at present जो price है मजेश को का वो 66 रुपीज है जो कि अभी जो acquisition हुआ है 77 रुपीज पे acquisition हुआ है इत मींस कि 10 से 11 रुपे उपर इसका जो share जो अभी ओरम ने acquire किया है वो 10 से 11 रुपे उपर acquire किया है तो guys अभी इसमें of course इसमें अभी at present जो tension वाली चीज़े नहीं दिखरी बट financial को देखके थोड़ा सा risky of course लग रहा है तो guys 120 रुपे के आजपास 120 से 120 से 120 से 125 रुपे के आजपास यहां पर आप hold करके चल सकते हैं इसको at least जो कि जो यह अभी जो acquisition हुआ at least इसको भी तो profit जहेंगे तो इतनी जल्दी यह अपना stake नहीं बेचने वाला so guys यहाँ पर चीज़े of course चो कि आपको अच्छा खासा profit मिल सकता है अगर आपको मिले at present इस price में मिले then that will be excellent for you और आपके पास अभी at present है तो उसको hold करके रखे guys at least 120 रुपे के आसपास के price में तो guys